अक्सर parents की ये शिकायत होती है कि हमारे बच्चे हमारा कहना नहीं मानते, बहुत मस्ती करते हैं, पढ़ने में बिल्कुल ध्यान नहीं देते, सारा दिन खेलते रहते हैं और ज़िद भी बहुत करते हैं, टॉयज़ तोड़ देते हैं, दोस्तों के साथ खेलते रहते हैं, पढ़ने का नाम लो तो बहुत नखरे दिखाते हैं, तो parents से कहने से बाहर हुए जाते बच्चे। तो फ्रेंड्स, हमने देखा कि बहुत सारे मोस्ट ऑफ the parents को ये वाली प्रॉब्लम आती है कि बच्चे कहना नहीं मानते, जब बच्चों में कुछ parents को कुछ प्रॉब्लम सॉल्व प्रॉब्लम आ रही हैं जिससे कि वो देखते हैं कि बच्चे उनके कहने से बाहर हुए जाते हैं। तो ऐसे में हम क्या करें, कुछ एक रूल सेट करें, बच्चों को discipline में हम किस तरह से रखें। तो इसी विषय पर फ्रेंड्स आज हम डिस्कस करेंगे कि बच्चों को हम किस तरह से discipline में रख सकते हैं। पहली बात तो यह है कि what is discipline. Discipline किसे कहते हैं? कुछ एक रूल्स को सेट कर लेते हैं कि हमें अपने परिवार में इसी तरह के, इसी के अकॉर्डिंग ही चलना है। कुछ भी तरह के हम रूल्स अपनी अकॉर्डिंग रख सकते हैं, अपनी फैमिली की चॉइस के अकॉर्डिंग कि हमें किस तरह के रूल्स रखने हैं। इसी को discipline कहते हैं। इसी के अंतर्गत जो है बच्चों में हम ये वाली भावना ला सकते हैं ताकि उनमें अच्छी आदतें पड़ सकें। और इसके लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है Parents को कि be a role model before your child. अपने बच, आपके बच्चे जो हैं हमेशा आपको कॉपी करते हैं। अगर आप किस तरह से चलते हैं, किस तरह से परिवार में बोलते हैं, कैसे आपके लोगों के साथ रिलेशन है, आप सारा दिन में किस तरह से बिहेव करते हैं, शाउट करके बात करते हैं या पोलाइटली बात करते हैं, तो इस सब का अफेक्ट जो है बच्चों के ऊपर पड़ता है। इसलिए हमेशा बच्चे के सामने सबसे पहले हमें खुद में discipline लाना पड़ेगा। हमें खुद में अपनी आदतों को सुधार कर, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो हमारी आदतें बहुत सारी बिगड़ी हुई होती हैं, लेकिन हम बच्चों से एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चे जो हैं बहुत अच्छे अच्छे बढ़िया बढ़िया रहें, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता। सबसे पहले आपको खुद में चेंज लानी पड़ेगी। आप खुद एक रोल मॉडल बने बच्चों के सामने और अच्छे अच्छे तरीके अपनाएं अपनी फैमिली में रहकर, ताकि बच्चे भी जो है उन रूल्स को फॉलो करें। और दूसरी बात यह है कि आजकल जो है फ़िज़िकल पनिशमेंट देनी जो है बिल्कुल ही बैन है। मतलब आजकल के ज़माने में ये वाली चीज़ जो है एक्सपेक्टेशन से बाहर है कि हम बच्चों पर हाथ उठाएं, और कभी उठाना भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर हम अपने ज़माने की बात करें तो उस समय जो थी parents जो थे, हमने खूब मारें भी खाई हुई हैं, थप्पड़ भी खाए हुए हैं parents से, पिटाई भी हुई हमारी। लेकिन तब लोग, हम लोग जो थे, हमें डिप्रेशन नहीं होता था। लेकिन डिप्रेशन नहीं होता था, हम parents के अंडर रहते थे, उनका कहना मानते थे और parents भी अपने में ये वो रूल्स लेकर आते थे। लेकिन आजकल के जो बच्चे जो हैं, ये एक दो बच्चे होते हैं, मोस्टली एक ही बच्चा होता है तो वो क्या होता है, बच्चे को बहुत पैम्पर करते हैं, बच्चे जल्दी जल्दी डिप्रेशन में चले जाते हैं। और इस वजह से कभी भी बच्चों पर शाउट नहीं करना चाहिए, ना उन पर हाथ उठाना चाहिए। बच्चे के मन में कोई बात बैठ जाती है और वो डिप्रेशन में जा सकता है। इसलिए दूसरी बात यह है कि बच्चे को हमेशा जो भी सिखाना है प्यार से सिखाया जाए। कोई भी गुस्से से शाउट करके या पिटाई करके ये वाला प्रोग्राम जो है बिल्कुल बंद हो जाना चाहिए। और एक है कि बच्चे के सामने हम रूल सेट करें। जैसे मान लो फैमिली में रूल है कि बच्चे को कहेंगे कि छः बजे उठकर आपने स्टडी करनी है, ठीक है, छः बजे उठना ही उठना है। तो ऐसा ना हो कि फादर भी सोता रहे, मदर भी सोती रहे, तो बच्चा छः बजे नहीं उठेगा। एक दिन उठ जाएगा, दो दिन उठ जाएगा, लेकिन फिर वो सोचेगा कि यहाँ तो सब सोते हैं, मैं ही क्यों जागूं, तो इसलिए वो भी कहना नहीं मानेगा। इसलिए बच्चे के सामने ये रूल सेट करना पड़ेगा कि जल्दी उठना है तो मदर भी जल्दी उठे, फादर भी जल्दी उठे, ताकि बच्चे को भी ये वाली फीलिंग आए कि हमारे फैमिली में जल्दी ही उठना होता है और वक्त पर सोना भी। ये ऐसा ना हो कि बच्चे को तो कहते जाएं कि बेटा फ़ोन नहीं चलाना, फ़ोन गलत चीज़ है, बार बार नहीं चलाते, इतना ज़्यादा क्यों चलाते हो फ़ोन, या इसके दुष्परिणाम बताते जाएं। और ख़ुद जो है parents रात के बारह बारह एक एक बजे पर फ़ोन में हाथ में लेकर कुछ ना कुछ करते रहेंगे, तो इसका बच्चे पर ज़रूर बुरा इफेक्ट पड़ेगा। इसलिए सबसे पहले सुधार खुद में ज़रूरी है। आप खुद में सुधार लाएंगे तो बच्चा ऑटोमेटिकली सुधरना शुरू हो जाएगा, क्योंकि बच्चा सिर्फ आपको ही कॉपी करता है, बाहर की दुनिया को बाद में कॉपी करता है, पहले अपने parents को देखता है कि वो किस तरह से रहते हैं। और कई बार parents होती है, कोई लोग आते हैं उनके घर में, गेस्ट आते हैं, तो उनके उनको हमेशा ही कुछ ना कुछ बच्चों की बुराई करते रहते हैं कि हमारा बच्चा तो ऐसे करता है जी, इसका पढ़ने में बिल्कुल ध्यान नहीं है, सारा दिन मस्ती करता रहता है, दोस्तों से साथ जितना मर्जी इसको घुमा लो, ये कुछ भी काम नहीं करता है। तो बच्चों की कभी भी लोगों के सामने बुराई नहीं करनी चाहिए। अगर हम लोगों के सामने बच्चों की बुराई करते जाएंगे तो उसका इफेक्ट जो है, फिर बच्चा सोचेगा कि ये मेरे parents मेरी हमेशा ही बुराई करते रहते हैं, तो मुझे अच्छा बनने की ज़रूरत नहीं है। वो अच्छा बनने की जो भी एक्टिविटी है वो छोड़ता जाएगा, क्योंकि उसको पता चलेगा कि मेरे parents जो है मेरी हमेशा ही बुराई ही करेंगे। और बच्चों को कभी शाउट करके बात ना करें, पहले अपने मन को शांत करें। जब तक आप शांत नहीं होंगे तो बच्चे को भी आप अच्छी आदत नहीं सिखा सकते। और बच्चे को ये ना हो कि रूल सेट कर दिए कि ऐसा करना है तो करना है, ऐसा नहीं है। उसको उसके कॉन्सिक्वेंसेस बताइए कि ऐसा करने से क्या होगा, जल्दी उठने से क्या फ़ायदा होगा।
उसको उसका एम बताएं कि तुमने जीवन में ये बनना है तो उसके लिए तुमको सुबह उठकर स्टडी करनी है या कुछ मेडिटेशन करनी है, रात को जल्दी सोने से क्या होगा, या आप ये बताएं कि फ़ोन ज़्यादा नहीं चलाना, टीवी ज़्यादा नहीं चलाना, तो फ़ोन ज़्यादा चलाने के क्या नुकसान है, टीवी ज़्यादा चलाने के क्या नुकसान होंगे, ये सब चीज़ें उसको उसको पूरा बताकर फिर ये रूल सेट करें। और कई बार ऐसा होता है कि फैमिली में ना आपस में डिफरेंसेस किसी बात को लेकर हो जाते हैं। एक एक जना तो कहता है, मदर कहती है बच्चे को कि नहीं बेटा टीवी नहीं ज़्यादा चलाना, फ़ोन नहीं ज़्यादा चलाना, टीवी नहीं चलाना, चलो मान लो। तो उतने में कोई आ जाता है, कोई ग्रैंड parents आ जाते हैं या कोई फादर ही है मान लो, कहता है नहीं नहीं बच्चे नहीं चलाएंगे तो और कौन चलाएंगे, यही तो उनकी उम्र है चलाने की, चलाने दो ना, मत डांटो इनको। तो बच्चा जो है वो वो देखेगा कि वो बंदा में जो फादर या ग्रैंड parents उसकी फेवर कर रहे हैं तो उसको वो अच्छे लगेंगे, जो उसको सही चीज़ समझा रहा है वो उसको अपना गलत समझना शुरू कर देगा। इसलिए एक एक फैसला रखें, पहले खुद में डिटर्मिनेशन कर लें कि बच्चे को क्या कहना है क्या नहीं कहना है। तो इस तरह से हमने दोस्तों ये छोटी छोटी बातें हम अपनी फैमिली में करेंगे, अपने बच्चे को समझाते जाएंगे तो discipline तो ही आएगा। पहले अपने आप में discipline लाना पड़ेगा आपको। अगर आप खुद discipline में रहोगे, वो चीज़ें खुद पर अप्लाई करोगे तो बच्चे भी डेफिनेटली उन चीज़ों को अप्लाई करेंगे। इसलिए दोस्तों इन parents से यही है रिक्वेस्ट कि आपको अपने बच्चे को परवरिश में कुछ प्रॉब्लम्स जो भी आ रही हैं आप कमेंट बॉक्स में शेयर करें और आप अपने बच्चे को किस तरह से केयर करते हैं, कैसे ध्यान रखते हैं अपनी, प्लीज़ शेयर करें और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया दोस्तों।